अपना है दिल ये आज का दुनिया से जाके अर्ज दिन तालिम अलस्लाम सेनियर सेकेंडरी स्कूल कादियां जामिया एह मदिया थे निसर गुल्ग स्कूल बिखे भी तरंगा लहराया गया हमारा सारे जहां से अच्छा गुर्बत में हो अगर हम रहता है दिल वतन में समझो वही हमें भी दिल है जहां हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदो सिता हमारा हम बुल बुले हैं इसकी ये गुल सिता हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा पर बत वो सबसे उंचा तरी हमारा वो पासबा हमारा हमारा हम बुल बुले है गुल सिता हमारा हमारा सारे जहां से अच्छा हमारे मुल्क में हिंदू मुसल्मा साथ रहते है यहां इसाई के कांदों पे जिक के हाथ रहते है हमारे मुल्क में हिंदू मुसल्मा साथ रहते है यहां इसाई के कांदों पे जिक के हाथ रहते है हमारी सरहदों पे नोजवा दिन रात रहते है वो आपस की हिवाज़त के लिए तैयार रहते है मिटा देते हैं खुद को हिंद हमको जासे प्यारा है यह हिंदूस्ता यह हिंदूस्ता हमारा है तिरंगे की बुलंदी को जुका सकता नहीं कोई अमानला हमें दुश्मन मिटा सकता नहीं कोई तिरंगे की बुलंदी को जुका सकता नहीं कोई अमानला हमें दुश्मन मिटा सकता नहीं कोई जहां पे पाउं रख दे हम अटा सकता नहीं कोई हमारे आग सर अपना उठा सकता नहीं कोई हजारो दुशे मनों का दुशे मनी में सर उतारा है ये हिंदुस्ताँ ये हिंदुस्ताँ ये हिंदुस्ताँ हमारा है आज इस तक्रीब मे खाogether के साथ शामिल होने वाले मल्यस फद्दाम हमारा है पूरा मुल्क यूम आजादी पर तकरीब की खुशियां मना रहा है अभी कुछ देर पहले मुल्क के वजीर आजम ने लाल किले से भी पर्चम कुशाई की और खिताब सरमाया इस मौके पर जो डॉकुमेंटरी दिखाई जा रही थी चैनल की तरफ से उसमें बताया जा रहा था कि देखें लाल कि ले के उपर आज जो पर्चम लहराया जा रहा है लाल कि ले के बिल्कु सामने मंदिल भी मुझूद है और थोड़ा सागे जाएं तो गुर्द्वारा भी मुझूद है और एक तरफ मस्जिद भी मुझूद है तो कितना एक अच्छा मैसिज पूरी दुनिया को आज के दिन हिंदुस्तान पेश कर रहा होता है और ये बता रहा होता है कि हिंदुस्तान जो है वो मजाहिब का गुल्दस्ता है मुख्तलिफ तहजीबों का गुलदस्ता है और आज उन तहजीबों से उन मुख्तलिफ मजाहब के इखतलाफ से उपर उटकर एक मुल्क के बाशिंदे के तोर पे पुरा मुल्क चाहे उसमें हिंदू हों, सिक्फ हों, इसाई हों या मुसल्मान हों सब एक साथ मिलकर मुलकी योमे अजादी का दिन बड़ी खुशी और धूम धाम के साथ मनाते हैं तो ये बड़ी खुशी का मुका है हम सब के लिए प्राइम निस्टर ने भी अपने खिताब में जो ये बात कही नोजवानों को अपने जहनों में रखनी चाहिए के आज से 1947 में 1947 से पहले के वाकियात पर जब हम नजर दालते हैं हिंदुस्तान के तो बेशमार लोगों ने मुलक की अजादी के लिए अपनी जाने पुर्बान की तो आज जो है वो जाने पुर्बान करने के लिए नहीं बलके मुलक के लिए जीने का दिन है और ये कोशिश नोजवानों को करनी चाहिए कि किस तरीके से हम अपने मुलक की बहतरी के लिए कुछ कर सकते हैं और अपनी जिन्दगी को मुलक के लिए बहतर बना सकते हैं ताकि हमारा मुलक तरकी कर सके तो जो यहां पे नोजवान खड़े हैं उनके लिए खास तोर पर मैं ये पेगाम देना चाहता हूं कि ये जिन्दगी बड़ी ख्रीमती जिन्दगी होती है आप नोजवानी के आलम में हैं छोटी छोटी उम्रे हैं आज हमारा मुलक यूम अज़ादी मना रहा है तो ये सिर्फ एक यादगारी दिन नहीं है कि हम इसको मनाएं और भूल जाएं और वक्त बज़र जाएं बलके ये दिन जो यूम अज़ादी का दिन है ये हमें याद रहना चाहिए और हमें इसको याद करके अपने अंदर ये एहसास पैदा करना चाहिए कि हमने भी अपनी जिन्दगी जो अपनी जिन्दगी जो अपनी जिन्दगी जो एक बार ही इनसान को मिलती है बार बार नहीं मिलती इसको अपनी मुलक की तरकी के लिए अपनी कौम की तरकी के लिए बहतर से बहतर तरीक पर गुजारने की कोशिश करनी है तरक्की में हर किसम का योगदान बेने की कोशिश करनी है यही खाकसार का पेगाम है दौा है कि अल्ला ताला हिंदुस्तान को तरक्कियात से नवासता चला जाए आमीन वाखरो दावानानी अल्हम्दुल्ल्लाह रब लालमी तरीक पर भी शामिल हो सकते हैं दो आशरो अपना है दिल ये आज का दुनिया से जाके बोल दो, बोल दो ऐसे जागो रे साथियो दुनिया की आखे खोल दो, खोल दो लहरा दो, लहरा दो सरकशी का पर्चम लहरा दो गर्दिश में फिर अपनी सर्जमी का पर्चम लहरा दो आया परमत बूलो सीमा पर वीरों ने प्रान गवाई कुछ याद उन्हें भी कर लो कुछ याद उन्हें भी कर लो जो लोट के घर ना आये ऐ मेरे वतन के लोगो जरा आख में भर लो पानी जो शहीद हुए है उसकी जरा याद करो कुरबानी कर दो भी कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो